इस दियार्धिमित्रों मैं वीडी सिंग विविकान विद्याले आज आपको जीव विग्यान का अच्छा बारे की चप्टर नम्मर 6 इसे डीने निर्माण की कार्य डाली एवं एंजयम टॉपिक के बारे में समझाओंगा डीने निर्माण मतलब डीने से डीने का निर्माण नया डीने कैसे बनता है कहां बनता है किस प्रकार से बनता है कितनी मात्रा में इसका निर्माण होना आवश्चक होता है इन सब बातों की किया द्वारा करता है इसे हम डिने का स्वेम जनल भी कहते हैं रिप्लीकेशन ऑफ डिने के एक टुकड़े में से दूसा टुकड़ा सेम टुसेम किस तरह बनता है माता-पिता की लक्षणों का संतान में होता रहाना इन डिने की वज़े से ही होता है यहां पर एक लिद्जांपल दिया है इकोलाई में कई एंजाइम उपयोग में आते हैं जो डिने का निर्मार करते हैं डिने पर निर्भर करते हैं डिने पॉलिमरेज एंजाइम जो कि छारी उगम को निर्मार करता है छारी उगम मतलब आमने सामने दो बेस हों तो उने छारी यहां पर यहां दिया गया है कि डीने पॉलिमरेज द्वारा बहुत कम समय में बहुत सारे नुक्लोड़ाइट बना दिया जाते हैं इकोलाइ की बात करें तो 4.6 इंट्टी पावर 6 बेस पेर मिलते हैं इनकी तुलना मानव के दिवड़न से किये जाए तो उसके अंदर 6.6 इंट्टी पावर 9 बेस पेर होते हैं प्रतिक्री प्रिया को पूर्ण होने में 18 मिनिट लगते हैं इकोलाइ में 2000 बेस पेर रेट यानिका जो रेट है पर सेकिंड वो है 2000 बेस पेर यानि कि 4000 बेस यह बेस पेर की बात कर रहा हूं में बेस पेर में 2000 बेस पेर और सेकिंड इनका निर्माण होता है बसरते के कोशिका रसमें से पूरे द्रवे इनको मिलते रहें ATP मिलती रहें एंजाइम मिलते रहें अगर इनमें से कोई वी एक चीज कम पड़ दई तो इसका रेट कम हो जाएगा जो ATP होता वो सकती पतान करता है और टर्मिनल को ATP फोस्पेट द्वारा फोस्पेट घटक इसको जोडने का काम करते हैं अधिक सुदता के लिए DNA पॉलिमरेज के साथ DNA स्वेम गुरन करके एक से दो बनाता है जिसे हम इसकी प्रतिकरती भी कहते हैं सबसे पहले DNA की पूरी सं से खुल जाती है खोलने के लिए एंजाइम की पढ़ती है DNA हेलिकेज अगर यहां पर हम देखें यहां यह यह दो स्टेंट बनाए गए हैं इस इसे प्रतिकरत दुसा कहते हैं जो कि यहां पर दिया गया है स्वेम जनन चिम्टा चिम्टा मतलब फॉक्स चिम्टा यहां पर DNA हेलिकेज एंजाइम इस DNA की किसी एक स्रंखलाव को किसी एक निश्यत इस्तान से तोड़ना सुरू कर देता है तोड़ने के लिए यह कमजोर हाइड्रोजन बंद जो एक के सामने यहां पर देखें यह बना हुआ है DNA का पूरा एक स्टेंड है यहां पर एक छोटा सा भाग तो नहीं होता क्योंकि एक साथ निर्माण करने के लिए अधिक मात्रा में ATP चाहिए और ATP इतनी जल्दी से हमें प्राप्त नहीं हो पाते तो एक साथ पूरे DNA का डुप्लीकेशन या इसे निर्मान नहीं हो सकता क्योंकि DNA नहीं मिलता यहाँ पर हम देखेंगे नेक्स चर्चा करेंगे विस्तार में समझेंगे बुग में तो खाली एक ही टॉपिक दिया है यहाँ पर हम बताते हैं आपको क्रमबद तरीके से देखेंगे यह DNA का एक स्टेंड है इस DNA के एक स्टेंड को कोई भी जगह से तोड़ सकते हैं जहां से आवश्यकों वहाँ से और यह कोशिका विभाजन की अर्ध सुत्री विभाजन में रहे हैं जो पूर्वा वस्था फस्ट है उसके अंदर यह प्रिकलिया सुरूर होती है यहां पर आंतर वस्था में DNA का दुगधन होता है आंत्रा वस्ता मतलब दो कोशिका विवाजन के बीच की वस्ता में निर्माण इसका अर्ध सुत्रिवाजन में होता है अर्धा होने के बाद यहां DNA हेलीकेज मत्द मैंसे इस वाग को तोड़ देता है यह देखें यहां पर हेलीकेज ग्रीन कलर का दिखाये गया है यह ग्रीन कलर का हेलीकेज इन बॉंड्ड को तोड़ना सुरू कर देता है यह कमजूर हाड़ोन बॉंड है जो A और T C और G के बीच में आए हुए है ज यहां पर इतना भाग खुला यहां पर थोड़ा और खुल गया पहली बार में इतना भाग खुला तो इतना DNA बन गया दूसरी बार में और खुला तो इतना DNA बन गया यानि कि एक संकला पर यह टुकडे में बनता है और एक संकला पर यह लगातर बनता चला जाता है जैसे ज बनते हैं उन्हें असतत टुकड़े कहते हैं या ओका जागी टुकड़े कहते हैं जिनको बाद में लिगेज एंजाइम द्वारा जोड़ दिया आता है यहां देख रहे हैं आप 325 चेन और यह 523 दोनों एक दूसरे के वे प्रीद होती है तो 325 संकला पर इसका निर्मान पांस से तीन होगा यहां पर सब जगह पर दिखाई दिरा सारी चत्रों में यहां पर भी 325 523 और जैसे और ज्यादा खुल जाता है इस संकला तो यहां देखिए नेक्स्ट फिगर दिया है यह टुकड़े बन गए एक दो तीन चार पांस ऐसे अनेक टुकड़े 500 से अधिक टुकड़े बन जाते हैं जब तब यह लेगेज एंजयम द्वारा जोड़ करके एक लंबा इस्टंट बना दियाता है और उसे भी कंप्लीट कर दिया जाता है कंप्लीट होने के बाद यह दोनों संकला अलग हो जाती है और अलग हो करके प्रतेक एक टुकड़े में एक पित्र संकला और एक नई बनी संकला होती है इधर भी देखिए और इधर भी इसके उपर भी नई बनी है और इसके उपर भी नई बनी है अब अलग होने के बाद प्रतेक नए बनने वाले डीने में एक पित्र संकला और एक नई बनी संकला होती है और इस प्रक्रिया को कहत अभी आपने पढ़ा ट्रांस्किप्शन यानि DNA में से DNA का निर्माड नेक्स टॉपिक में पढ़ेंगे अनुलेखन ट्रांस्किप्शन अर्थात DNA में से RNA का निर्माढ सभी प्रकार के RNA का निर्माढ DNA में से होता है DNA से RNA में किरिया को अनुलेखन कहते हैं इसमें DNA अपनी आनुवान्सिक सुचनाओं का प्रतिली रण न कौपी बनाना करा कर आर्यने में करता है DNA अनुलेखन आर्यने अन्य लेखन किरिया में 5-3 धुरुण वाले टेμप्लेट रज्जुख पर ही RNA का इन्निमाड होता है पांस से तीन पर ही तता पूरक रज्जुख में टी के स्थान पर यू आयादा नहीं थाइमीन के स्थान पर यू रेसल आयादा है आरेने का निर्माड दोनों रज्जुख पर नहीं होता दोनों रज्जुख पर होगा तो तो फिर अलग अलग गड़बड हो जाएगी क्योंकि आरेने तो प्रोटीन निर्माड के लिए बनाए न संदेश देने के लिए प्रोटीन नियिद्स का रेमार्ण की प्रक्रिया करने के लिए इसलिए किवल एक रज़क बनता है यदि RNA का रेमार्ण दोनों रज़क पर हो तो RNA दूर रज़्क हो जाएगा क्योंकि RNA दूर रज़्क होता नहीं है तथा protein sensation के लिए नहीं हो पर कर पाएगा अत्रे अनलोय एक्षन का प्रयास वियर्थ हो जाएगा दूसरी बात है कि ये दोनों रजुकों का आरेने कानेमाण हो तो ये इनके अनुक्रमों में बिन्यता हो जाएगी तथा आरेने प्रोटीन कानेमाण करें तो amino acid के क्रम में बिनिता हो जाएगी और 96 सुचनाय तंत्र में जटल दौत पंद कर देंगी इसलिए RNA का निर्माण दूर जुक नहीं होता दौनों स्रंखलाओं पर नहीं होता दूसरी बात करें अनुलेखन इकाई की तो अनुलेखन इकाई अनुलेखन कीरिया में भाग लेने वाली इकाईयों को अनुलेखन इकाई कहते हैं ये तीन प्रकार की होती है पहले उन्नाएक इकाई यानि प्रमोटर यूनिट जो प्रमोट करता है यह कोडिंग रज्जुक के पांच सिरे पर स्थित होता है यानि फाइब नंबर के सिरे पर ये लगा रहता है तथा डिने पर निर्भर आरेने पॉलिमरेज को अनुलेखन कीरिया प्रम करने के लिए प्रेजित करता है तो यह उन्नाएक इकाई है दूसरी है संदस नादम इकाई इस्ट्रेक्शल इनिट यह अनुलेखन कीरिया को आगे बढ़ाती है तता यह कीरिया डिने की प्रतिकर्टी के समान ही होती है किंटो थाइमिन के स्थान पर यूरेसल आ जाता है यह उन्नाएक इकाई वो समापक इकाई के मद दिस्तित होती है और तीसरी इकाई होती है समापकेकाई, यानि कि इस प्रक्रिजा को पूरा करने वारी है, यह कोशिका रज्जुग के तीन सरे परस्ते होती है, यह आरेने पॉलीमरेज को प्रस्तक करती है, जिससे अन्युक्रिया बंद की जा सके, यहाँ पर देखिए, यह एक रज्जुग है, यह तीन नमबर है, और यह पांच नमबर है, दूसरा एक रज्जुग है, यहाँ तीन नमबर है, और यहाँ पांच नमबर है, अब इन दोनों के बीच अगर यह प्रक्रिया देखें तो यहां सबसे पहले यहां लगा रहे था उन्नाइक जो प्रक्रिया शुरू करता है प्रमोटर उन्नाइक यानि प्रमोटर इसे कहेंगे हम उन्नाइक इसके बाद में यह संदचनात्मक मतलब कि संदचनात्मक निर्माड हो रहा है और अंत में यह बन जाता है यहां पर समापक का कारे करता है यह जो नीचे वाला रज्जू है यह टेंपलेट रज्जू है उपर वाला यह है टेंपलेट और यह वाला है कोडिंग इस तरह से संदचनात्मक जीनों का निर्माड होता है डी एने से आरे मेंगा अनलेखन की इकाई क्या है और इसके जीन किस तरह के होते हैं तो यहां इस पस्ट्रूप से दिया है अनलेखन इकाई वजीन डी एने अड़ों का वहखंड जो पॉली पेप्टाइड स्रंखला का कूड लेखन करता है उसे सिस्ट्रून या संपार कहते हैं यह दो प्रकार के होते हैं एक सिस्ट्रून और गूसर होते हैं एक्ज्वन इंट्रून डेखिये यह आपर मैं बता दू आपको जैसे डिने की एक संखला पर काक्रम यदि ए टी सी जी ए सी सी टी टी ए हो तो इसके सामने आरेनी की रचना का निर्माड आरेनी की जो संखला है उसका निर्माड A के सामने U आ जाएगा क्यों? क्योंकि T के स्थान पर U आता है और T के स्थान पर A आ जाएगा C के स्थान पर G G के स्थान पर C A के स्थान पर U यह G, यह G यह T के सामने A A और U इस तरह से यानि यह DNA की संखला हुई तो यह RNA की हो जाएगी इस तरह की क्रम होती है और यह question कई बार पूछने आ चुका है और कई बार आता भी पूछने के लिए कि DNA की संखला पर का क्रम यदि यह हो तो RNA की संखला पर का क्रम क्या होगा पॉली सिस्ट्रोनिक जीन यहां प्रोकेरिटिक में पाई जाती है प्रोकेरिटिक मतलब बेक्टिया में असीम केंद्री और ससीम केंद्री में यह दोनों में अलग प्रकार से चलता है और मोनोसिट्रिक जीवन यह यूकेरिटिक कोछ काम पाई आती है इक टुकड़ा यह दो प्रकार को होते हैं एक एक जोन व्यक्तित और दूछरा होता है अ व्यक्तित इंट्रोन ये संसाजित आरने में पाई आती है जिसे exon कहते है और intron ये संसाजित आरने में नहीं पाई आती है जिसे intron कहते है यानि बनने वाला टुकड़ा पूरा सलंग नहीं बनता जब कि प्रोकरियोटिक में सलंग बनता है इसके अनुलेखन प्रक्रम या अनुलेखन प्रक्रम की किरिया विधी अलगने तीन चरणों में पूरी होती है जो कि हम यहां बता देते हैं कि यह देखिए यह दियने का पूरा एक टुकड़ा है इसके उपर आरा ने पॉलीमरेज लगा हुआ है यह आरा ने पॉलीमरेज आरे नहिमार के लिए आया हुआ है और यह हैं सिग्मा फेक्टर सिग्मा फेक्टर इसके साथ लगा हुआ है जब तक यह दोनों साथ में जुड़े हुए हैं तब तक यह कारे नहीं कर रहा है क्योंकि सिग्मा फेक्टर इस DNA पॉलिमरेज को सोरी RNA पॉलिमरेज को रोक के रखे हुए ऊरेने का मतलब औरनरे को बहुली करण करना निर्माड करना इसलिए इसे आलने पॉलिमरेज कहते हैं लेकिन और अरने पॉलिमरेज अभी किसी और दूसरे सिंग्मा फेक्टर द्वारा जुड़ा हुआ है इसलिए यह काम नहीं करा है नहीं फिरी यह मुक्त नहीं है, काम में हैं इसले दूसरा काम नहीं करेगा परण जैसे ही सिग्मा फेक्टर अलग होता है इस थे RNA पॉली मरेज से अलग हो जाता है तो RNA पॉली मरेज DNA के दिकुंडलित संदच्ना को बीच में से तोड़ देता है बीच में तोड़ करके खुद अपनी जगे हासिल कर लेता है और शंखला में आए हाड़ों बंद को तोड़ना शुरू कर देता है और साथ ही आरेने के निर्मार की क्रिया, प्रत्यांकर की क्रिया यानि कि ट्रांस्किप्शन की क्रिया सुरू हो जाती है यहां पर यह क्रिया सलंग सुरू हो रही है प्रोकेरिटिक में प्रोकेरिटिक के अंदर देखें यहां पर कोई एक्जोन और टुकड़े नहीं है सलंग बनता चला जा रहा है यानि कि यह पूरे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नो, दस, ग्यारा, बार, जितने भी बने इस सारे के सारे काम में आएंगे सारे के सारे उपियोगी होंगे तो बैक्टिरिया के अंदर यह सक्रीय रेनि ने के निर्माण की संसोधन की आवश्यक में स्वेम एक साथ निर्माण एवम इस््थानातन कर सकता है को सिखा में केंद्रक नहीं होता अधा है, डियना मुक्त होता है इसलिए DNA से RNA का निर्माण सलंग और किसी भी इस्थान पर संपन्न हो जाता है परंद अगर बात करें हम यूकेरियोटिक की तो यूकेरियोटिक के अंदर ये DNA है पूरा यहाँ पर ये RNA पॉलीमरेज है इसके साथ सिगमा फेक्टर लगा हुआ है सिगमा फेक्टर से बनते समय ये DNA की पूरी की पूरी स्रंकला जोकी तो कॉपी नहीं निकालती जैसे कि माली जीए कोई एक important कागज है उस कागज पर 4 या 5 चीज़ें बनी हुई है एक किसी का फोटो भी बना हुआ है और उसके उपर statement भी लिखा हुआ है जो चाहिए वो हम वहां grant करेंगे बस वही प्रक्रिय यहां पर है यह जो टुकड़ा बना पूरा आरेने का बनेगा तब यहां पर कुछ मात्रा में इंट्रोन और एक्जोन टुकड़े बनेगे ये yellow color का एक्जोन टुकड़ा है और लाल कलर का इंट्रोन टुकड़ा है यह इंट्रोन टुकड़ा हमारे कोई कामका नहीं है लेकिन एक्जोन टुकड़ा हमारे कामका है यह मैसेंडर आरेने बनेगा क्योंकि मैसेंडर आरेने ही सूचना लेकर केंद्रक में से निकल कर को सिका में रोटिन बनानी के लिए जाता है तब ये जो पॉली एडिनाइलेशन होते समय इसके सारे टुकड़े आपस में लाइगेज एंजाइम द्वारा जुड़ जाएंगे और बाकी का जो टुकड़ा था इंट्रों जिसका के कोई काम नहीं था जैसे मैं नहीं बताया कि जिसकी उसमें लाइन के अंदर या पेज में जो चीज़ जरुद नहीं वो उनको हम निकाल देगे तो यह हमने यहाँ पर यह राउंड बना करके इनको डिलेट कर दिया निकाल दिया और फाइनली हमारे पास क्या वचा यह फाइब टुकड़ा है फाइब नमबर और यह थ कि दूसरा यूकरिटिक के अंदर जो में प्रॉसस है उसमें थोड़ा सा और अगर देखें तो तीन अलगलग चनौणों में पूरी होती है कि अंदरक में तीन प्रकार के पॉलीमरेज होते हैं क्योंकि एक प्रक्रिया यूकरिटिक में जटिल है आरेने पॉलीमरेज फर्स्ट, आरेने पॉलीमरेज थर्ड, आरेने पॉलीमरेज फर्स्ट, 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 यहां पर देखिए, रिबोजूमल आरेने को बनाने के लिए आरेने पॉलिमरेज फर्ष्ट की जरुग पड़ती है और यह 28S 18S और 5.8S को अनुलेखित करता है सब यूनिट को जब कि आरेने पॉलिमरेज थर्ड यह ट्रांस्फर आरेने को बनाता है अर्ज में 5S आरेने और SN +. इसके कहदे आरेने का अमुलेखिता करता है जब कि आरेने पॉलिमरेज सेकन्ड यह मैसिंडर आरेने बिस्मांगी है्टोजिनस आरेने HN RNA का निर्माण करता है इसके अलावा और भी जटलता होती है उसकी दूसरी जटलता है अनुलेखन में व्यक्तेत व अव्यक्तेत अलग-अलग टुकडों का निर्माण साथ में होता है इसमें से अव्यक्तेत को अलग कर दिया जाता है और व्यक्तित को रख ले आ जाता है यहां पर यह आउट होगे यह प्रग्रियस तरह पूरी होती है